और इस वक्त का बड़ा सियासी अपडेट जो भारत पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, भारत पाकिस्तान के रिश्तों से जुड़ा हुआ है, वो ये nawaz sharif का बयान। बड़ा बयान उनका ये आया है कि अगर पीएम मोदी आते तो ज़्यादा पसंद होता, वो उम्मीद करते हैं, इस तरह की तमाम बातें। हालांकि वो ये बात पहले भी कह चुके हैं। आपको याद दिला दें कि SCO की बैठक में शामिल होने के लिए तकरीबन 9 साल बाद जयशंकर गए हुए थे। तब लगातार पाकिस्तानी मीडिया में उनका ये दौरा चर्चा में बने रहा। हालांकि उन्होंने ये साफ कर दिया था कि वो द्विपक्षीय संबंधों के लिए नहीं, वो SCO की बैठक में शामिल होने के लिए जा रहे हैं। nawaz sharif ने अब पाकिस्तान गई भारतीय मीडिया से कहा है कि विदेश मंत्री एस जयशंकर का पाकिस्तान दौरा एक शुरुआत है। वो उम्मीद करते हैं कि भारत पाकिस्तान अपने इतिहास को पीछे रखकर भविष्य की समस्याओं को हल करेंगे। और अब, अब, अब आपको यहाँ याद दिला दिया जाए एक बार और, जब अटल बिहारी वाजपेयी ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, बस सेवा शुरू की थी, तब यही nawaz sharif प्रधानमंत्री हुआ करते थे। तब इन्होंने क्या किया वो भी विस्तार से आपको बता देते हैं। तो बहरहाल बयान ये आया कि भारत और पाकिस्तान अपने इतिहास को पीछे रखकर भविष्य की समस्याओं को हल करेंगे, शांति प्रक्रिया बाधित नहीं होनी चाहिए। nawaz sharif के कार्यकाल के दौरान अटल बिहारी वाजपेयी ने लाहौर की बस यात्रा की। इस यात्रा के कुछ वक्त बाद ही पाकिस्तानी सेना ने करगिल में हमला कर दिया। भारतीय जवानों ने मुंह तोड़ जवाब दिया, घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। और उस दौर के बाद फिर कभी जो संबंध हैं उनमें विश्वास, भरोसे की बहाली नहीं हो सकी। तो अब पूर्व प्रधानमंत्री nawaz sharif कह रहे हैं कि भारतीय प्रधानमंत्री narendra modi को लेकर उन्होंने कहा कि अगर प्रधानमंत्री मोदी आते तो और उन्हें पसंद आता। nawaz sharif कह रहे हैं कि 75 साल पहले जहां, जहां हमने रिश्ते छोड़े हैं या 75 साल गुजर गए हैं और इस तरह से वक्त नहीं बर्बाद करना चाहिए, आप अपने पड़ोस को नहीं बदल सकते, ये बात उन्होंने कही है। ये तो शुरुआत से ही लगातार कह रहे हैं कि हम पड़ोसी नहीं बदल सकते, हम पड़ोसी नहीं बदल सकते। और यही वजह है कि एस जयशंकर ने पहले ही साफ कर दिया था कि वो द्विपक्षीय संबंधों में बातचीत करने नहीं जा रहे हैं, वो SCO की बैठक में शामिल होने के लिए जा रहे हैं। SCO का क्या महत्व है वो भी हमने आपको इससे पहले बताया है। बहरहाल पाकिस्तान का ये जो राग दोस्ती है ये बार बार निकल कर अब सामने आ रहा है। पाकिस्तान की तरफ से लगातार आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाता है। एक और खास बात कि अभी जब जयशंकर पहुंचे हुए थे, उन्होंने उसी मंच से, पाकिस्तान के मंच से ही कह दिया कि नहीं नहीं, बातचीत तब नहीं हो सकती, आपको आतंकवाद को सिरे से रोकना होगा और आतंकवादियों को जो आप आश्रय देते हैं वो सिरे से खारिज करना होगा। इससे उन्होंने अपने तरीके से कहा। शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में हिस्सा लेने के लिए इस्लामाबाद पहुंचे हुए थे। 2 दिन की ये SCO की बैठक थी और दिल्ली तो हालांकि वो लौट आए हैं। और जयशंकर ने यह भी कहा कि बहुत अच्छे से स्वागत पाकिस्तान ने किया, उसके लिए धन्यवाद भी उन्होंने कहा, धन्यवाद जारी किया। और ये लेकिन उन्होंने साफ कर दिया था कि तकरीबन 9 साल बाद भले ही वो जा रहे हैं, लेकिन द्विपक्षीय संबंधों पर चर्चा करने के लिए वो नहीं जा रहे हैं। इस दौरे के दौरान पाकिस्तान भारत दोनों ने एक दूसरे पर सीधा हमला बोलने से परहेज भी किया है। भारत ने साफ कर दिया कि पाकिस्तानी पीएम जैसा बयान देंगे, भारत का रुख वैसा ही रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात कि ये जो दौरा था एस जयशंकर का, ये लगातार वहां की मीडिया में चर्चा में रहा। ना सिर्फ मीडिया में बल्कि भारत और पाकिस्तान के रिश्ते ऐसे हैं कि पूरी दुनिया की निगाह किसी भी बड़ी हैपनिंग पर रहती है। अब याद कर लीजिए कि तत्कालीन जो विदेश मंत्री हैं बिलावल जरदारी, पिछले साल की बात है, जब वो SCO की बैठक में गोवा आए थे तब तो बहुत ज्यादा तनातनी थी, लेकिन इस्लामाबाद में इस बार माहौल थोड़ा अलग था। तो अब ये जो बयान है जो बार बार आ रहा है पाकिस्तान की तरफ से, एक राग गाया जा रहा है, राग दोस्ती गाया जा रहा है, उसे लेकर ये हम आपको ये अपडेट दे रहे हैं। बड़ा दोस्ती का राग है ये। इससे पहले याद कर लीजिए कि बिलावल भुट्टो ने क्या कुछ कहा था और अब पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ वो दोस्ती की हिमायत कर रहे हैं, दोस्ती का तराना गा रहे हैं। तो nawaz sharif ने क्या बयान दिया वो हम आपको बता दें। हालांकि एक बात और ध्यान रखने वाली है जिसका मैं अभी बार बार जिक्र कर रहा हूं कि पिछले साल जब गोवा में SCO की बैठक हुई थी तब तो बहुत ज्यादा तनातनी थी और तब वो नजर भी आ रहा था, लेकिन इस बार इस्लामाबाद का जो माहौल था, पंद्रह और सोलह अक्टूबर को SCO की यहां पर बैठक हुई है, वो अलग था। अब ये, ये समझने की कोशिश करिए कि आखिर दोस्ती का तराना पाकिस्तान गा क्यों रहा है। पाकिस्तान में भारत के साथ रिश्ते सुधारने को लेकर एक राजनीतिक सहमति बनती दिख रही है। शायद पाकिस्तानी हुक्मरान ये समझ चुके हैं कि भारत के साथ अच्छे संबंध ही उनके देश के लिए बेहतर भविष्य की गारंटी। एक इसे आप ऐसे देख सकते हैं। दूसरा, प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में एक वैश्विक छवि भारत की बनी है, हर सेक्टर में बेहतरीन काम हो रहा है। विकसित विकासशी विकासशील देशों के लिए प्रधानमंत्री मोदी एक चेहरे की तरह हैं। जो सारे डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके चेहरे के तौर पर विकसित विकसित राष्ट्रों के सामने अगर कोई बात रखता है इन सब छोटे-छोटे देशों की, तो वो प्रधानमंत्री मोदी रखते हैं। ये भी एक बड़ी वजह हो सकती है पाकिस्तान का राग बदलने की। तो बेहतर भविष्य की गारंटी की बात की जा रही है। वहां के जो अखबार हैं वो भारत पाकिस्तान संबंधों के बारे में बड़ी सपोर्टिव बातें लिख रहे हैं। और नवाज ने क्या कुछ कहा कि अगर भारतीय प्रधानमंत्री SCO में शामिल होते तो उन्हें अच्छा लगता। SCO सम्मेलन भारत पाकिस्तान संबंधों के लिए एक अच्छी शुरुआत हो सकती है और बहुत कुछ बेहतर हो सकता है। क्रिकेट को लेकर भी उन्होंने कहा, क्रिकेट टीम हमारी मानी जाती। क्रिकेट को लेकर भी कह रहे हैं कि भारतीय क्रिकेट टीम को चैंपियंस ट्रॉफी खेलने के लिए पाकिस्तान आना चाहिए। वो ये भी कह रहे हैं कि अगर आप भारतीय टीम से पूछें तो पूरा यकीन है कि वो भी यही कहेंगे वे पाकिस्तान आकर खेलना चाहते हैं। हालांकि हालांकि कम से कम ये बहुत अच्छी बात है कि nawaz sharif ये मान तो रहे हैं कि अतीत जो रहा है वो कड़वा रहा है, देखते हैं भविष्य में क्या होता है। अतीत जाहिरा तौर पर कड़वा रहेगा। आपके प्रधानमंत्री रहते हुए हमारे प्रधानमंत्री एक बस चला रहे हैं और आपकी सेना करगिल में हमला कर दे तो अतीत तो कड़वा रहेगा ही। भारत ने अपने तरफ से बहुत कोशिश की रिश्तों को बेहतर बनाने की। अब वापस आते हैं एस जयशंकर के दौरे के बाद ही लगातार उम्मीदें बढ़ रही हैं और इस तरह की बातें, दोस्ती का तराना पाकिस्तान की तरफ से गाया जा रहा है। लेकिन भारत ने यह साफ कर दिया है, एस जयशंकर ने साफ कर दिया। एस जयशंकर के बारे में मैं आपको एक आगे बात बताता हूं, लेकिन भारत ये साफ कर चुका है वो द्विपक्षीय संबंधों पर तब तक बातचीत नहीं करेगा या रिश्तों की बहाली पर तब तक बातचीत नहीं करेगा जब तक आप आतंकवाद को प्रश्रय देना, उसको जो दहशतगर्दी के सांप हैं उन्हें पालना बंद नहीं करते हैं। एस जयशंकर के साथ जो सबसे अच्छी बात है, वो किसी मंच पर खड़े रहे अपने कनपुरिया अंदाज में, ठेठ अंदाज में, जिसे कहते हैं कि चलो बे ज्यादा चौधरी ना बनो, इसी को कूटनीति की भाषा में, विदेश नीति की भाषा में वो सबको समझा देते हैं, चाहे वो अमेरिका का कोई स्टेज हो या फिर वो पाकिस्तान का स्टेज हो। पाकिस्तान के स्टेज पर, SCO के स्टेज पर भी उन्होंने यही कहा कि जब तक आतंकवाद को आप प्रश्रय देते रहेंगे, बातचीत की कोई गुंजाइश रहेगी नहीं, संबंधों की कोई गुंजाइश रहेगी नहीं। बहरहाल पाकिस्तान की तरफ से बार बार दोस्ती का राग गाया जा रहा है। इशाक डार जो है मंत्री हैं, वो इस तरह की बातें, व्यापार को शुरू करने की बातें इससे पहले कह चुके हैं। पाकिस्तान का व्यापारिक समुदाय प्रत्यक्ष व्यापार को फिर से शुरू करने के लिए बहुत उत्सुक है और डार आते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन से और बड़ा सपोर्ट बेस उनका जो है छोटे और पूंजीपतियों और बड़े उद्योगपतियों का है। तो कुल जमा स्थिति यह है कि पाकिस्तान अपनी हालत से इतना परेशान है कि अब बार बार वो दोस्ती का राग गा रहा है। पाकिस्तान का मीडिया दोस्ती का राग गा रहा है, जो पूर्व पीएम nawaz sharif वो दोस्ती का राग गा रहे हैं। हालांकि उतनी तल्खी नहीं दिखी इस बार SCO के मंच पर इस्लामाबाद में, जैसी कि गोवा में पिछले साल SCO के मंच पर नजर आई थी। तो भारत ये साफ कर चुका है कि दोस्ती, रिश्ते ये तभी होगा जब आप आतंक को शह देना, आतंकवाद को शह देना बंद करेंगे। तो ये बड़ा अपडेट इस वक्त का, पाकिस्तान का जो दोस्ती का राग है वो अलग-अलग तरीके से अब सामने आ रहा है और आगे भी जो अपडेट रहेगा उसी तरह हम आपको बताते रहेंगे।